अस्सलामूं अलेकूं रिनासी किचन में आपका स्वागत है रिनास के किचन में आज बन रहे हैं गनपती बप्पा जी के भोग के लिए पोटली मोदक आपको ये रेसिपी भोग पसंद आएगी बीना चीनी के टेस्टी प्रसाद जो भी खाए खुश हो जाए ऐसे मैं मोदक में आपकी रही हूँ तो चला मैई इसके लिए बाताती हूँ मै ulikt जीया एक कप मैदा लिया यह थोड़ी नमक लिय थोड़ा साथोड़ा साथा ही हमें चाहिए और इया हमने वन यान ऑन हाफ टेबल स्पून गी अब हम इसका своего बना यह देखिए यह हमारा डो रेडी हो गया इसे थोड़ा सा बाहर से भी मैंने घी लागा कर इसे अच्छे से मसल लिया है अब हम इसे डग करके साइड में रख लेंगे और स्टेफिंग बना लेंगे अब हमें फिलिंग बनानी है इसके लिए हमें चाहिए वन टीस्पून हम इसमें से घह लेए यह हैं यह मैंने ग्रेट किया हूआ यह अतरोड़ा है अगर आपके पास डेसी के टिंट होगा मार्केट वाला तो बीचलेगा यह मैंने लिया हैं यह हाफ कप लिया है यह चुट माँ दस से बारा ले लेता उस्सेट में चौपकार लेता उसे और काजु10 बारा ले ले लेना उसे भी चौकार लेना यह मैंने पूरा मिक्स है मेरा तो मैंने यह मिक्स लिया लिया है और यह हम खशकश डाल देंगे इस हम अच्छे से पहले बून लेंगे ग्यास को हमें जादा हाई नहीं रखना है मीडियम लो रखना है अब हम मिक्स ड्राइब फूट से वन टेबल स्पून डाल देंगे आपको जितना डालने उतना डाल सकते हो अब हमें नारेल डाल देंगे इस नारेल के बुरा देपा में अच्छे से गूर्ण लेना है अब हमें ये गूर्ण दाल देना है अब हमें ग्यास बन कर देना हो और इसे कंटिने हिलाते रहना है अब हमें इसके अंदर इसे मैंने सैड में ले लिया है अब हमें इसके अंदर वन फॉर्ट टी स्पून इलाइची पवडर डाल देनी है और यह मैंने जाइफल लिया है इसे अब हम थोड़ा वेट करके डाल देंगे थोड़ा सा ही डालना है इससे अच्छी खुजबू आती है और टेस्ट भी अच्छा आता है ज्यादा मट डालना इस अठासरो का अजोड़ा करणा है अच्छा से मिंख्स करना है लो देखें ये हैंहें हमारे पोटली का खजाना इसे हम खजाना भी बोल सकते क्योंकि इसके अंदर नारेल का बुरादा है ड्राइफरूट से गोड है तो यह क्या है एक खजाना ही है तो यह हमारा हो गया पोटली का खजाना अब हम पोटली बना लेते हैं कि अब मैंने आटा ले लिया आब हम इसके छुट ऐंटे बाल्स बना लेंगे attu aji आप आपको जितने साइस के करने है उतने साइस के उसका सकते हो है कि अब हम पूरे बनाके लेते हैं इह देखिए यह हमारे बन गए अब उसमें से में एक ले लेती हो और इसे में ढक करके रख देती और शुक्ता थोड़ा से सूख्याटे में हम बाल लेंगे और इसे ix बैल लेंगे अ где दूझेpants इसे हमने बेल लिया अब बीश में हम यह हमारी फिलिंग रख देंगे यह हमारा ख़जा नहीं और इसे साइड से हमें पानी लगा रहें ताकि हमारी यह पोटले खुलना जाएं अब हमें यह तुड़ा इसा करना है इसके प्लेट्स बनाने हैं यह देखे इसे हमने किया इसे अब हमें इसे बीट से दबाना है मतलब यह पुरा बीट से पैक हो जाता है यह हमारा निकलेगा नहीं इसलिए हमें पानी लगाना था यह देखे होगा नहीं यह पोटली इसे अच्छे से हम पैक कर लेंगे यह देखे इसे हम साइड में रख लेते हैं और एक हमने ले लिया इसे भी हम बेल लेंगे अब यह फिलिंग रख देंगे और साइड से पानी लगा देंगे किसे के पास अगर मोल्डा होगा तो यह रेसी भी बहुत अच्छी है बीना मोल्ड वाली और दिखने में भी अच्छी लग रही है जितने आपको इसके अंदर स्टफिंग डालनी होगी उतने आप डाल सकते हो कि अब में इसके अंदर जितने हैं उतने पुरे बना लेते हो हूँ यह देखए बन गए हमारे मोदब अब हम इसे अप्रप कर लेंगे इह उतने आठे में 10 से 11 बन जाते है यह दीकिए कैसे लग रहे अब हम इसे फ्राइब कर लेंगे मैं से हाप यूज गरम करने के लिए रखा है है कि फ़ो देंगे नियुकि बनाने लिए मिन टार्म से यूज झालाई ऐट jsem ऐसे अब हम इसे आर्म से छल लिए यह देखिए यह देखिए यह हो गए हमारे अब हम इसे निकल लेते हूं अब बच्चे हुए भी हम इसे फ्राइ कर लेते हूं यह देखिए यह बन गए हमारे पोटली मोदब अब मैं आपको मेरी पोटली खोल कर बताती हूं देखो एक मैंने ले लिया आप मैं मेरी पोटली को खोल देती हूं आप देखिए यह आप ऐसे भी दे सकते हूं यह देखिए मेरे पोटली का घजाना अब मैं आपको एक टेस्ट करके बताती हूं यह देखिए मैंने एक लिया आप में टेस्ट करती हूँ अंदर से बहुत गरम है फिर भी आपके लिए में टेस्ट करती हूँ देखिए आप भी जरूरी से बनाना बप्पा आपके बहुत खूश हो जाएंगे अलग अलग टाइप के हम और मोदक ले आएंगे कल मैंने एक रेसिपे अपलोड की थी आप डिस्क्रिप्शन में में उसकी लिंक देती हूँ उकडी चे मोदक वो भी आप देख लेना अलग देली 10 दिन के अलग अलग आप मोदक बना सकते हो मैं और अच्छे रेसिपी मोदक के लेकर आऊंगी यह भी आप बना कर देख लाएं बहुत अच्छे लगते हैं मेरी अगर रेसिपी आपको अच्छी लगे तिसे लाइक करो शेयर करो सब्सक्राइब करो और आपको सबको गनपति बपा की हर्दिक हर्दिक शुब काम नाएं मिलते हैं नेच्छ रेसिपी के साथ अल्ला हाफीज